हालो स्टूदिट्स, हावारी वोल, I hope you learn fine and having good time with your family. तुड़े वी अब गुएंग टू स्टार्ट नू टॉपिक ऑफ इंगलिश, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इंगलिश का नया चैप्टर, यूनिट नमबर 4, चैप्टर का नीम है, I am learning English, मतलब मैं इंगलिश सीख रहा हूँ, ठीक है, चैप्टर का मतलब क्या है, मैं आप्टर कवर अप होने वाला है, स्टुडेश, तो पहले एक पोयम दिया हुआ है, एक्पिरिटी नमबर 1, वो पोयम को हमें राइंस में गाना है, और उसको समझना है, तो फिर्स पोयम, प्रेंग, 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 प्रेंग in the morning, प्रेंग in the noon time, प्रेंग, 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 प्रे प्रेक्टिस करना पड़ेगा जैसे कि फॉर्स्ट दिया है हमारा दिन की शुरुआत की सीसे होती है प्रेयर से तो प्रेयर प्रेयर प्रेय अब करना है इस अब किसी को गाना गाना बहुत अच्छा लगता है तो singing के बारे में का हैं कि singing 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 गाना है गाना है गाना है सुबह गाना है दुपैर में गाना गाना है singing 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 when the sun goes down और जब surya teachers होता है तब ही हमें गाना गाना है ठीक है यह poems की rhyme दी यूई है students इस तरीके से poem को बताया गया है next dancing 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 in the morning क्या बोला गया है morning में भी dance करना है डान्स dance ठीक है नाच रहा है नाच रहा है morning में भी नाच रहा है नून टाइम मतला दुपर की time में भी नाच रहा है dancing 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 when the sun goes down और जब surya automatically क्या करना है कि हमें क्या करना है dance करना है ठीक हैatal...'studies जिसकी जो hobbies होती है उन लोगों के लिए उनकी प्रतिस्ठा होती है ठीक है तो उनको पूरा करने के लिए वो दिन रात मैनत करते हैं उनको practice की need होती है वो practice करते हैं और अपनी जो target है उसको achieve करते हैं swimming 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 in the morning swimming मतलब तैड़ो ठीक है swimming करना है morning में swimming करना है noontime में swimming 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 when the sun boils down understood students इसमें क्या बताया गया है swimming करना है सुबह में swimming करना है noontime में swimming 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 करना है जब सूरिया अस थो तब This is the poem students उसी basis पर आगे activities दी हुई है चलिए activity की तरफ बढ़ते है Students अब हम करेंगे activity number 4 activity number 4 में क्या दिया हुआ है students उसमें दिया हुआ है look she is pile क्या दिया हुआ है देखो ये pile है She is making rangoli वो क्या बना रहे है रangoli बना रहे है Her brother is firing crackers उनके brother जो है वो क्या जला रहे है Crackers जला रहे है ठीक है crackers का मतलब होता है फटा के पोड़ना Her mother is decorating home उनकी जो mother है वो क्या कर रही है गर को decorate कर रहे है सजा रहे है It is winter and you know students दिवाली जो है वो कौन से month में आती है कौन से season में आती है It comes in winter वो winter में आता है Winter मतलब ठंडी के मौसम में उसके नीचे Look, pile is coloring her friends Pile क्या कर रहे है अपने friends को color कर रहे है Pile's friends also coloring her Pile के जो friend है वो उसको भी color मार रहे है They are enjoying holy वो लोग क्या कर रहे है Holy enjoy कर रहे है Holy का festival है और वो लोग enjoy कर रहे है And it is summer और holy कब आता है Summer season में आता है Understood students समश में आया उसके पाद नीचे Look Pile is happy Pile जो है वो बहुत खुश है She is performing garba dance वो क्या कर रहे है Garba dance perform कर रहे है हम करते हैं न गरba students तो वो भी garba dance perform कर रहे है Perform करना मतलब Garba करना ठीक है Kinjal is a singer Kinjal जो है वो singer है वो काना का रहे है वो sing कर रहे है गाना गुन गुना रहे है She is singing garba songs वो क्या कर रहे है Garba songs का रहे है Pile's friends are also enjoying the garba Pile के जो friends है वो भी क्या कर रहे है Garba enjoy कर रहे है It is monsoon आप सब को पता है Garba का season नरवातरी कब आता है students वो monsoon season में आता है मतलब वर्षा रित्नु में Today is Pile's birthday आज क्या है Pile का birthday है Look she is happy देखो वो कितनी खुश है She is enjoying herself वो खुद ही अपने आप में enjoy कर रही है अब हम आगे करेंगे activity 4B Students हमें आपने activity जो ही लेगे activity number 4B साचा में विदान सामें true आने खोटा में विदान सामें false लगो तो मैं तमने समझावे हो तो के firecrackers, fire विशे अपने आपने वढ़याता आगे activity मां एमां आपने जो यूतूब पायाल शू करी रही छे क्यारे रही रही छे, क्यारे रही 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 छे क्यारे मिनों वढ़या शू करी रही छे ये बद्धास में तमने properly explain कर यूतूब एना basis लूपर आ activity आपे लिए छे आमां जो, we firecrackers on holly आपने वोली माँ फायर खेड़ इटले फटागराफ उडिये एछिए तो आमाशू आपसे फॉल्स कांश के आपने क्या रे फटागर उडिये छिए आपने दिवाली वी में रंगोली ओं उत्रायर उत्रायर उपण आपने रंगोली बनावी चिए तो आप खोटू छे इनना आपने रंगोली क्यारे बनाएए दिवाली उपान तो आमापान फॉल्स नेक्स्ट वी पफॉर्म करबा अन नवरात्री नवरात्री में आपने घरबा रमिये छे तो देट एस राइट आज सेंटे सापकु छे आपक्या टू छे पची we decorate our homes on new year new year उपर अपने शू करिये छिये अपने घरने सजाईये छिये तो that is true पची we eat sweets on दिवाली दिवाली मा अपने मिठाईयो खाविये छिये तो हाँ बद्दाने बावेशन मिठाईयो या आज आपने दिवाली मा खाविये छिये नामा जे आपने चे के we eat sweets on दिवाली तो ए पार साचू छे means true हावे activity for C students शू कैशो जोडो on Christmas अपने सू कहिए छिये Christmas उपाज Merry Christmas बद्दाने बेचे Merry Christmas on Holy उपर अपने सू कहिए छिये Happy Holy पाची New Year उपर Happy New Year दिवाली मा Happy दिवाली आने इद उपर इद मुपार Students केवी दिवी ते आपने जोड़का जोड़े जोयू तमे आप बहुवव सिंपल छे हवे आपने नेक्स लेक्चर मा आगनी एक्टिवीटी करी सू आप लेक्चर मा आपने जोड़े आपने आपने बहुव बढ़े हैं तमे समझ पढ़े गए ऐसे आई हो तिल नेक्स लेक्चर मा कंटिवीटी करें आपने नेक्स अक्टिवीटी तरव तिल जैट बबाई टेक कैर अब आगे की जो activity है students हमने पता है dialogue writing किया था dialogue writing में कैसे दो लोगों के बीच में बांचीत हो रही थी उसी तरीके से ये activity दी गई है पहली student be quick hurry up students teacher कहती है be quick जल्दी जल्दी करो तो students क्या जवाब देते है yes madam teacher give me a ribbon मुझे ribbon दो तो यास्मिन कहती है here you are लीजिये ma'am teacher कहती है thank you उसके बाद दूसरा सववाद दूसरा conversation दिया हुआ है यास्मिन please मिहीर help me give me that posture यास्मिन कहती है मिहीर को मिहीर तो मुझे please ये posture ये दोगे मतलब उनके पास एक posture है वो दोगे मिहीर yes here you are यास्मिन हा लीजिये तो यास्मिन कहती है thank you उसके बाद यास्मिन कहता है please roshni help me cut this ribbon यास्मिन क्या वसीम sorry वसीम क्या कहता है please roshni help me roshni मेरी मदद करो तुम ये ribbon काटो रोश्नी केती है okay वसीम कहता है thank you sit down please तुम वसीम कहता है thank you अभी आप बैठ जाओ ठीक है today I hope you all have understood this chapter carefully bye bye take care stay at home stay safe